हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एसएससी के द्वारा एमटीएस का विज्ञापन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके syllabus को हम लोग बिल्कुल डिटेल्स में आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे, कितने topics को आपको पढ़ लेने हैं ताकि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं, भारत के जिस हिस्से से देख रहे हैं, जिस राज्य से देख रहे हैं, अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम, अपने जिला और राज्य का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दें। आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछूंगा, आपके ज्ञान की जो है परख करने की भी कोशिश करता हूं। आपको बताना है x to the power zero equal to क्या होता है, नीचे कमेंट करके इसका आंसर आप लोगों को बताना है। दूसरा क्वेश्चन मैं आप लोगों से एक इंग्लिश में वर्ड देता हूं, इसका हिंदी में क्या जो है वोकैब का मतलब होता है ये बताना है। दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, दोनों का आंसर आप लोग जरूर दीजिए और नहीं पता तो गूगल तो कर ही लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं, आज के syllabus को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए दो पार्ट में आपका syllabus बटा हुआ है। पहले पार्ट में देखिए दो, पहले पार्ट में दो सब ग्रुप हैं, जिसमें कि Numerical Ability और मैथमेटिक्स एबिलिटी से, यानी कि यहाँ पे मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 20 क्वेश्चंस, और हर क्वेश्चन के लिए 3 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। याद रखिएगा 45 मिनट में आपको दोनों निपटाने हैं, रीजनिंग एबिलिटी भी और मैथ्स को। मैथ्स और रीजनिंग के 40 क्वेश्चन है, 45 मिनट का समय आपको मिलेगा, याद रखिएगा इस बात को। यानी कि रीजनिंग भी 20 नंबर, 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैथ्स के भी 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल नंबर कितने हो जाएंगे, 60 प्लस 60। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरे सेक्शन में देखिए जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें कि जीके भी पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स भी पूछा जाएगा। 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और नंबर मिलेगा आपको 75। आगे देख लीजिए English Language और कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि इंग्लिश से क्वेश्चन पूछा जाएगा 25, नंबर मिलेंगे 75 और टोटल जो टाइमिंग होगी वो होगी 45 मिनट, यानी कि टोटल 90 मिनट जो है आपको दिए जाएंगे, जिसमें कि आपको 90 सवाल को हल करना होगा। देखिए मैं यहाँ पे मैथ, रीजनिंग और सारे को अगर ऐड कर दूँ तो 90 क्वेश्चन 90 मिनट आपका समय मिलेगा। तो ये बात है। अब डिटेल्स में syllabus को देख लेते हैं कि Numerical Ability में क्या-क्या पूछा जाएगा। तो देखिए Numerical Ability में आपसे पूछा जाएगा एलसीएम, एचसीएफ, इंटीग्रेशन क्या होता है, डेसिमल क्या होता है, फ्रैक्शन क्या होता है, रिलेशन बिटवीन नंबर्स, नंबर्स के बीच का संबंध, फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन, बोडमास से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, परसेंटेज से क्वेश्चन पूछा जाएगा, रेशियो प्रपोर्शन से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके अलावा वर्क एंड टाइम यानी कि समय और कार्य पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, डायरेक्ट एंड इनवर्स प्रपोर्शन से क्वेश्चन पूछा जाएगा, एवरेज से क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट से भी क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन पूछा जाएगा, डिस्काउंट से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके अलावा area and perimeter of basic geometry figure से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे।
डिस्टेंस एंड टाइम से क्वेश्चन पूछा जाएगा, लाइंस एंड एंगल से क्वेश्चन पूछा जाएगा, interpretation of a simple graph and data, square and square roots. तो फटाफट आप लोगों का काम क्या होगा, एक चार्ट पेपर पे फटाफट एक से पचास तक के स्क्वायर याद कर लीजिए और एक से तीस तक कम से कम तो क्यूब याद कर लीजिए। फटाफट आपके काम में ये रहा। अब तो चलिए रीजनिंग के syllabus को हम लोग देख लेते हैं। रीजनिंग में देखिए क्या-क्या आपको पढ़कर जाना है। क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा आपके जनरल लर्निंग एबिलिटी से। इसके अलावा अल्फा न्यूमेरिक यानी कि अल्फ़ाबेटिक्स लिखा रहेगा, नंबर लिखा रहेगा, इसके इस सीरीज को आपको कंप्लीट करने वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस तरह के। इसके अलावा देखिए कुछ और जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे रीजनिंग में वो होगा कोडिंग डिकोडिंग से, एनालॉजी से, फॉलोइंग डायरेक्शन से। इसके अलावा जम्बलिंग वर्ड जो प्रॉब्लम सॉल्विंग एनालिसिस है उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वर्बल रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा जाएगा, डायग्राम से भी क्वेश्चन आएंगे। तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा कि डायग्राम वाले क्वेश्चन आप एटलीस्ट करके जाओ ही जाओ। एज कैलकुलेटर के अलावा कैलेंडर और क्लॉक से भी यानी कि घड़ी से भी प्रश्न पूछा जाएगा आपका, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा आप। जे यानी कि जनरल अवेयरनेस में देखिए जीके से क्या-क्या प्रश्न पूछे जाएंगे। जीके में आपसे प्रश्न पूछा जाएगा history, geography, art, culture, civics, economics से, यानी कि इतिहास, भूगोल, कला, संस्कृति और सिविक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और अर्थशास्त्र से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा जनरल साइंस से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ईवीएस से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इनको ज़रूर कर लीजिएगा आप। तो चलिए इंग्लिश के syllabus की बात हम लोग कर लेते हैं। इंग्लिश में देखिए आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा। नॉर्मली आपको English Language का जो वोकैब है यानी कि वर्ड मीनिंग आपको याद कर लेने हैं, एंटो साइनो याद कर लेना है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन याद कर लेना है। इसके अलावा grammar, sentence structure, synonym, antonyms और जो करेक्ट यूज है इसका वो उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। कॉम्प्रिहेंशन यानी कि पैसेज पूछा जाएगा और उस पैराग्राफ से जो क्वेश्चन दिए जाएंगे उसको आपको सॉल्व करना है। लगे हाथों देखिए फिजिकल, अ, जो एफिशिएंसी टेस्ट है यानी कि पैट है उसके बारे में भी देख लेते हैं। अगर आप मेल हो यानी कि लड़का हो तो आपको 1600 मीटर 15 मिनट में कंप्लीट करना है, यानी कि एक 1.6 किलोमीटर जो है आपको 15 मिनट में कंप्लीट कर लेना। काफ़ी कम, मतलब बहुत कम समय मिला है, एक्चुअली बहुत समय मिला है, आप आसानी से इसे कर पाओगे। महिलाओं के लिए 1 किलोमीटर को जो है 20 मिनट में चलना, चलकर इसे पार करना है। एक्चुअली ये सिर्फ ऐसे ही बातें रखी गई है कि आप आराम से इसे कर सकते हो। तो ठीक है, हाइट जो है 157.5 रखी गई है लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए 152 यानी कि 152। इसके अलावा चेस्ट जो है वो 81 किलोमीटर है। इसके अलावा महिलाओं के लिए जो वजन रखा गया है वो 48 केजी रखा गया है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटे वंटे का बटन जोर से दबा दीजिए। Thank you so much.